शेख महबद बिजायद से मिलता हूँ तो वो आप सभी भारतियों की बहुत प्रसोंचा करते हैं वो UAE के विकास में आपकी भुमिका की तारीब करते हैं इस जायद स्टेडियम से भी भारतियों के पसीने की खुश्बु आती है अपने सुख दुख का साजेदार बनाया है समय के साथ ये रिस्ता दिनों दिन और मजबुक होता जा रहा है और इसमें भी प्रतर सेख मुहमत बिंजायद की बड़ी भुमिका है आपके प्रति वो कितनी सम्वेदन सिल्टा से भरे हुए हैं वो मुझे कोविड के दोरान भी दिखा तम मैंने उन्हें कहा था कि हम भारतियों को वापस लाने की विवस्ता कर रहे हैं लेकिन उन्होंने मुझे बोल दिया मैं बिल्कुल चिंता न करूँ उन्होंने यहां भारतियों के इलाज के लिए वैक्सिनेशन के लिए हर तरह के इंतज़ा किये उनके यहां रहते मुझे वाकई कोई चिंता करनी भी नहीं पड़ी मैं आप सब के प्रती उनका यह असीम प्रेम हर पल अनुभवता हूँ और इतना ही नहीं जब सान 2015 में उनके सामने आप सब की और से यहां अबुधाबी मैं एक मंदीर का प्रस्ताव रखा एक पल भी गमाए बिना यह भी मैं उन्हें धन्यवाद देता हूँ सात्यों आज 21 सदी के इस तीसरे दसक में हारत और UAE का रिस्ता एक अभूद पुर्व उन्चाई पर पहुँच रहा है हम एक दूसरे की प्रोग्रेस में पार्टनर है हमारा रिस्ता टैलेंट का है इनोवेशन का है कल्चर का है पीते समय में हमने हर दिसा में अपने समंदों को नई उरजा दिये हम दो दोनों देश साथ मिलकर चले हैं साथ मिलकर आगे बड़े आज यूए ही पारत का तीसरा बड़ा ट्रेड पार्टनर है आज यूए ही साथवा बड़ा इन्वेस्टर है हम दोनों देश इज अप लिविंग और इज अप डूइंग बिजनेस दोनों में बहुत अधिक सायोग कर रहे हैं आज भी हमारे बीच जो समझोते हुए हैं वो इसी कमिट्मेंट को आगे बड़ा रहे हैं हम अपने फाइनेंसियल सिस्टिम को इंटिग्रेट कर रहे हैं टेक्नोरोजी और इनोवेशन के छेत्र में भी भारत और व्येई की पार्टरशिफ लगातार मजबूत हो रही हैं साथियों कम्यूनिटी और कल्चर के समंदों के मामले में तो भारत व्येई ने जो हासिल किया है वो दुनिया के लिए एक मोडल है